हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे आपकी इलेवेंथ की बुक accountancy का ncert की बुक का चैप्टर financial statement फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखा है, तो जो भी आपको ठीक लगे आप उस लैंग्वेज में देख सकते हो। इससे पहले वाले सारे क्वेश्चंस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जो कि आप playlist पर जाकर देख सकते हो, आपको सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। स्टिल मैं हमेशा कहती हूँ कि आपको कोई भी डाउट होते हैं किसी भी आ, किसी भी चैप्टर में, किसी भी क्वेश्चन में, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, हम डिस्कस करेंगे। जो लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, my name is Umang Sharma और हम बहुत सारे वीडियोस लेकर आते हैं आपके लिए बिजनेस के, अकाउंट्स के और लाइव क्लासेस करते हैं, तो वो सारे आप लोग को टाइम से मिल जाएं, इसके लिए आप चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाएं। और हाँ, आपसे एवरी थर्सडे शाम को सात बजे आपको लाइव क्लास मिला करेगी, जिसमें हम लोग बिजनेस स्टडीज़ के वो सारे क्वेश्चंस, वो सारी थ्योरी डिस्कस करेंगे जिसमें जो आपके सिलेबस से इस बार हटा दी गई है और वो जो आपके यहाँ आने वाले हैं वो सारी चीज़ें हम लोग चैनल पर डिस्कस करेंगे। तो आप भूलना मत, बाकी सारे फ्रेंड्स को भी बता दो, हर थर्सडे को क्लास आया करेगी शाम को सात बजे। स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन। क्वेश्चन में बोल रहे हैं कि the following are the extract from the trial balance of Messrs Bhola and Sons as on March thirty first two thousand five. हमें तीन चीज़ें दी हुई है यहाँ पे, ओपनिंग स्टॉक है, परचेज है और सेल दिया हुआ है। नीचे क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है, सेम चीज़ हमें आ, हिंदी में भी दिया हुआ है। बनाना क्या है, हमको बोल रहे हैं कि एक तो हमें जर्नल एंट्रीज करनी है, साथ में जर्नल एंट्रीज के साथ में हमें trading and profit and loss account बनाना है और balancesheet भी बनानी है। तो सबसे पहले हम जर्नल एंट्री से स्टार्ट करेंगे। डेट कुछ दी नहीं है तो इसलिए मैं डेट के कॉलम में नंबर लिख रही हूँ वन टू थ्री। तो सबसे पहली जो एंट्री करेंगे वो ओपनिंग स्टॉक को और परचेज को ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर करने की एंट्री करेंगे। तो एंट्री क्या होगी, ट्रेडिंग अकाउंट को डेबिट कर देंगे, trading account debit to opening stock, opening stock to purchase. Hindi वाले बच्चे आपके लिए भी आसान है कि ओपनिंग स्टॉक को आपको पता ही है प्रारंभिक स्टॉक कहा जाता है या और क्रय मतलब परचेज, तो आप ऐसे ही आप भी एंट्री कर सकते हो। नरेशन क्या लिखेंगे, balance from, balance from purchase account, purchase and stock account Purchase and stock account transfer to trading account. अब देखो ओपनिंग स्टॉक जो है वो क्वेश्चन में हमें दे रखा है दो लाख रुपए का, तो लिख दो दो लाख। परचेज जो दे रखी है वो दी हुई है आठ लाख दस हजार की, और इन दोनों को प्लस करके आप यहाँ पे लिख दो तो ये आएगा वन जीरो वन। ठीक है, इसके बाद में हम आते हैं एंट्री नंबर सेकंड पर। जैसे हमने ओपनिंग और परचेज को ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर किया है, ऐसे ही हम सेल को, क्योंकि हमें सेल भी दे रखी है, सेल को और क्लोजिंग स्टॉक को ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर करना है। तो इसका जस्ट अपोजिट एंट्री होगी, sale account debit, account debit और closing stock account debit to trading account. और नरेशन में आप लिखेंगे, सेम नरेशन आएगी जो हमने ऊपर लिखी है, balance from sales and closing stock transfer to trading account. अब देखो स्टॉक कितने का दिया हुआ है आपको, यहाँ पे स्टॉक दे रखा है तीन लाख रुपए का, क्लोजिंग स्टॉक दिया है तीन लाख का, तो इसमें लिख दो तीन लाख रुपए। सेल दे रखी है। अब इन दोनों को ऐड करके यहाँ पे लिख देंगे तेरह लाख दस हजार। ठीक है, अब क्या करेंगे, देखो एक एंट्री में हमने ओपनिंग स्टॉक को और परचेज को ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया, दूसरी एंट्री में हमने सेल को और क्लोजिंग स्टॉक को ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया। अब हम देखेंगे हमें प्रॉफिट या लॉस की एंट्री करेंगे। तो entry number third, trading account debit to, या तो प्रॉफिट हुआ होगा या फिर लॉस हुआ होगा, trading account debit to P and L account, profit and loss account, profit and loss account. और नरेशन लिखेंगे यहाँ पे being balance from Balance from trading account gross profit, मैं प्रॉफिट को शॉर्ट में पी लिख देती हूँ, आप समझ जाना। Gross profit transfer to P and L account, profit and loss account. अब देखो आप इनका जो डिफरेंस है वो आप निकाल लो। तो डिफरेंस कैसे निकालोगे आप, इसमें से इसको लेस कर दो। ये इसका फाइनल अमाउंट है तेरह लाख दस हजार और ये एक, तो यहाँ पे कितना निकल कर आएगा तीन लाख। आप बैलेंस निकाल लेना, देखो मैं बता देती हूँ कैसे। माइनस कर लोगे तो निकल आएगा तीन लाख रुपया। तो ये तो हो गई इसके जर्नल एंट्रीज। तीन जर्नल एंट्री सिंपल है। एक में हमने ओपनिंग स्टॉक और परचेज को ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर किया, दूसरे में सेल और क्लोजिंग स्टॉक को ट्रेडिंग में ट्रांसफर किया, और दूसरे में नेक्स्ट एंट्री में हमने निकाला कि हमें प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। तो इसके बाद में हम बनाते हैं ट्रेडिंग अकाउंट। ट्रेडिंग अकाउंट बनाने के लिए आप देखो यहाँ सबसे पहले हम डेबिट साइड में और ये है क्रेडिट साइड। तो देखो डेबिट साइड में क्या है, ओपनिंग स्टॉक। ओपनिंग स्टॉक जो कि हमें दे रखा है दो लाख रुपए का। देखो क्वेश्चन में ऊपर दे रखा है ओपनिंग स्टॉक दो लाख का, परचेज दी है आठ लाख दस हजार की, तो परचेज आठ लाख दस हजार। इसके बाद में ये जो अभी हमने P and L account profit and loss account निकाला तीन लाख का, इसको भी लिख देंगे पी एंड एल अकाउंट। अगर यही लॉस होता तो इस साइड में लिखते तीन लाख, और बस इस साइड में तो इतना ही आएगा। अब क्रेडिट साइड में क्या क्या आएगा, एक तो सेल है हमारे पास में और क्लोजिंग स्टॉक है, तो सेल में अमाउंट आ जाएगा और इसमें आ जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमें पहले से दे रखी हैं, कुछ भी हमने अपने मन से नहीं किया है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद में अब हम टोटल लगाएंगे, सेम टोटल इस साइड का भी आ रहा है, ठीक है। अब वो साथ में हमें बैलेंस शीट बनाने के लिए भी बोल रहा है, बैलेंस शीट बनाएंगे। बैलेंस शीट में हमारे पास असेट में सिर्फ एक आइटम दे रखा है हमको, क्लोजिंग स्टॉक।
क्लोजिंग स्टॉक जो कि हमें दी हुई है तीन लाख के। लाइबिलिटीज में हमारे पास कुछ भी नहीं है, ये एक्सट्रैक्ट है क्योंकि कुछ पार्ट ही हमें दिया गया है, बाकी सारा पार्ट हमें नहीं बताया गया है, बाकी सारे फिगर्स ट्रांजेक्शन हमारे पास नहीं है, तो ये एक्सट्रैक्ट बैलेंस शीट है। होप आपको ये समझ आया होगा क्वेश्चन नंबर फाइव। नेक्स्ट video में हम नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आप याद रखना थर्सडे को शाम को सात बजे लाइव क्लास, खुद भी देखना और बाकी फ्रेंड्स को भी बताना। Bye bye, thank you so much.